नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav फिलहाल बिहार से बाहर हैं, दिल्ली में और दिल्ली में बैठे तेजस्वी सरकार पर हमला बोल रहे हैं। बिहार की नीतीश सरकार को सवालों से घेर रहे हैं। tejashwi yadav का आक्रामक रूप सोशल मीडिया के सभी प्लेटफॉर्म्स पर दिख रहा है, जहां वो ताबड़तोड़ पोस्ट करके, ट्वीट करके नीतीश सरकार से सवाल पर सवाल दाग रहे हैं। नीतीश सरकार के नाकामियों को भी बता रहे हैं और साथ ही बिहार के अस्पतालों से आई तस्वीर को लेकर सरकार को घेर रहे हैं। फिलहाल tejashwi yadav बिहार में रोजगार, बेरोजगारी और स्वास्थ्य विभाग में बहाली को लेकर नीतीश सरकार पर हमलावर हैं। दिल्ली में बैठे तेजस्वी ट्वीट के जरिए ही सरकार से सवाल पूछ रहे हैं और आरोप लगा रहे हैं कि स्वास्थ्य विभाग में मनमाने तरीके से बहाली हो रही है, फिर रद्द किया जा रहा है और फिर से बहाल भी कर दिया जा रहा है। tejashwi yadav ने आरोप लगाए हैं कि बिहार सरकार ने बहाली प्रक्रिया को मजाक बनाकर रख दिया है। tejashwi yadav ने ट्वीट करते हुए लिखा, पंद्रह दिन में nitish kumar के तीन क्रांतिकारी निर्णय, कृपया खुद देखें और पढ़ें। दीवार पर इश्तेहार चिपका बिना आवेदन, तारीख और योग्यता के पैसे लेकर सात सौ अस्सी लोगों की नियुक्तियां की। मामला उजागर होने पर पंद्रह दिन बाद बहाली रद्द कर दी गई। एक दिन बाद फिर उन्हें पुनः बहाल कर दिया गया। देखिए, tejashwi yadav के ट्वीट है। तेजस्वी इससे पूर्व भी कई ट्वीट कर चुके हैं। तेजस्वी ने कई अखबारों में छपी खबरों को भी साझा किया है और सबसे बड़ी बात है कि पूरा मामला बिहार के मुजफ्फरपुर से जुड़ा हुआ है, जहां कल पूरे दिन बवाल भी हुआ। तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई किस तरीके से पुलिस ने डंडे भी चलाए, लाठीचार्ज किया भीड़ को शांत करने के लिए, लोगों को समझाने के लिए। लेकिन अब जब गुस्से में है tejashwi yadav तो सरकार से कह रहे हैं, नाकामियों को गिना रहे हैं, कह रहे हैं कि पंद्रह दिन में नीतीश सरकार के तीन क्रांतिकारी निर्णय हैं। दीवार पर इश्तेहार चिपकाकर बिना आवेदन, योग्यता और तारीख बताए बिना सात सौ अस्सी लोगों की नियुक्तियां पैसे लेकर की गई। देखिए, tejashwi yadav जो लगातार हमलावर है, आपको बता दें कि बीते दिनों मुजफ्फरपुर जिले में कोरोना को लेकर किए गए विभिन्न पदों पर बहाली में बड़ा फर्जीवाड़ा सामने आया है। अस्पताल में कर्मी का ऑडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ था, जिसमें स्वास्थ्य विभाग में बहाली के नाम पर पैसे का खेल सामने आया था। इतना ही नहीं, धांधली और पैसे लेकर नियुक्ति के आरोप में हटाए गए सात सौ अस्सी स्वास्थ्य कर्मियों और सहायकों की सेवा जिले के सिविल सर्जन ने बीस घंटे के अंदर ही बहाल कर दी। सीएस ने गुरुवार को इनका नियोजन समाप्त कर दिया था। अब अपने ही आदेश को रद्द कर संशोधित आदेश निकाला है। इन कर्मियों को कोरोना काल में स्वास्थ्य विभाग में कर्मियों की कमी को देखते हुए छब्बीस जुलाई तक के लिए नियोजन पर रखा गया था। Civil surgeon doctor S K Chaudhary ने संशोधित आदेश में कहा है कि सभी पीएचसी प्रभारी और संबंधित चिकित्सकों के ने नियोजन रद्द किए जाने से टीकाकरण और कोरोना से जंग का अभियान कमजोर पड़ने की आशंका है, इसलिए सात सौ अस्सी लोगों के नियोजन को तत्काल प्रभाव से पुनः बहाल किया जाता है और सीएस के इस नए आदेश में जनहित को देखते हुए यह फैसला लेने की बात कही गई है। वहीं डीएम प्रणव कुमार ने पूरे प्रकरण से अनभिज्ञता जाहिर की। उन्होंने कहा है कि उन्हें इस बात की जानकारी नहीं है, लेकिन tejashwi yadav इसको लेकर सरकार पर काफ़ी हमलावर हैं और नीतीश सरकार के तीन क्रांतिकारी निर्णयों को बता रहे हैं। पहला कि बिना आवेदन के ही इश्तेहार दीवार पर इश्तेहार चिपकाकर बिना योग्यता जाने पैसे लेकर लोगों को बहाल कर दिया। दूसरी चीज़ फिर उन्हें हटा दिया गया। फिर कह रहे हैं तेजस्वी कि 24 घंटे के अंदर ही फिर से उन्हें बहाल भी कर दिया गया। क्या हो रहा है बिहार में, देखना भी दिलचस्प होगा। तेजस्वी के सवालों का जवाब क्या नीतीश सरकार दे पाती है? आप टुडे bihar news के साथ बने रहे। धन्यवाद।